नमस्कार आज ही वाई सब लोग जी एस गुरु विकल चैनल पर आप सभी का स्वागत है गोडियूनिंग कविता जी गोडियूनिंग आचल जी तो आज हम लोग जो है साइन्स का जो डाउट क्लीरिंग सेशन है वो करेंगे है न कुछ करेंगे इसमें और जो भी आपके क्वेस्टन है वो सभी आप पूछ सकते हैं स्वागत है विसाल जी अमिज जी स्वागत है कामता जी स्वागत है आपका भी निटेश जी गोडियूनिंग आजाई भाई बाकी लोग भी आजाई है सब लोग चलिए देखें कुछ मिनट बाकी है एक मिनट बाकी है एक मिनट में हम लोग सुरू करेंगे क्विज चलिए भाई और बताईए क्या हाल चाल है गोड इवनिंग सर्फराज जी ओम प्रकास जी निटीज कुमार जी स्वागत है पंकर जी गोड इवनिंग अच्छा है और पढ़ाई कैसे चल रही है सब लोगों की तैयारी कैसे चल रही है ओम प्रकास जी स्वागत है उम प्रकास जी चलिए तो क्विज सुरू किया जाए और जो भी आपके क्वेस्टन होंगे वो आप पूछ सकते हैं कमेंट कर दीजिएगा ठेक है चलिए सरप्राज जी अच्छी बात है बहुत अच्छा पढ़ाई ऐसे जोरो सोरो के साथ चलती रहनी चाहिए पढ़ाई में कमजोरी नहीं होनी चाहिए स्वागत है रहतने जी तो आप लोग तयार हैं क्विज के लिए चलिए बाई अमन जी स्वागत है आपका भी तो क्विज सुरू किया जाए देखें क्विज इसी लिए होता है जिससे आपका एकदम आपने कितनी तयारी की है यह आपको पता चल सके कि आप कितना क्विजशन एक्जाम में सही करेंगे आपके अंदर का confidence इससे आएगा ठीक है तो चलिए हम लोग सुरू करते हैं तो आज का पहला क्विजशन है हमारा गुडिनिंग का जल जी स्वागत है चलिए तो क्विजश सुरू किया जाए समय हो गया है तो हमारा पहला क्विशन है मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है मलेरिया जब हो जाता है तो उससे प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है मैंली जो प्रभावित अंग है वो कौन सा है आपके option है पुजा जी स्वागत है जाहिन मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग है या आपका PCS का question है पुराना question है ठीक है फिर भी question repeat होते हैं आपके लेकपाल जैसे exam में तो खास तवर से बहुत सारे question repeat होंगे जो higher level exams में जो question आते हैं वो क्या होते हैं कुछ सालों बाद lower category में पूछे जा सकते हैं ठीक है इसलिए question की जितना ज्यादा practice करेंगे उतना अच्छा है आपके लिए ठीक है तो चलिए चलिए आपके option है malaria से प्रभावित होने वाला अंग है पहला है रिदय, दूसरा है प्लीहा, तीसरा है गुर्दा और चोथा है फेपडे फिर से option सुन लीजे आपका पहला option है heart, second option है spleen और third option है liver और fourth option है lungs malaria से प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है रिदय या प्लीहा, third है आपका liver और fourth है आपका फेपडे तो सबसे ज़्यादा प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है अमित जी डी, डी अर्था फेपडे lungs, विसाल जी लीवर और आसीज जी इस्प्लीहा, इस्प्लीन या प्लीहा, ठीक है अवदेश जी लीवर, नितीश कुमार जी लीवर, आचल जी लीवर रतनेश जी लीवर, चलिए, देखे बाई, जो इसका करेक्ट आंसर है आसीज जी, सर, यूपी पीसेस, ए आरो का, 2017 का, कुछ अपडेट है, जी उसके बारे में नागन सर जब आएंगे, लाइव आएंगे, तो वो बताएंगे, ठीक है, चलिए, तो हमारा ये जो क्वेस्टन है, इसका करेक्ट आंसर जो होगा, वो होगा, इस्प्लीन या प्ली मलेरिया है, ये कई अंगों को प्रभावित करता है, लेकिन इसमें से जो मेंली है, क्रिया जी, लंग्स नहीं है, इसका करेक्ट आंसर होगा, इस्प्लीन या प्लीहा, इसमें हमने आपको क्लास में बताया भी था, कि जब मलेरिया होता है, बिलकुल पूजा जी, इस्प्ल में RBC की सफाई होती है या dead RBC clean होती है इसकी वज़य से यहाँ पर इस्प्लीन पर overload होने की वज़य से यह क्या होता है स्प्लीन affected रो जाता है malaria की वज़य से ठीक है तो इसका correct answer है malaria से प्रभावित होने वाला सबसे ज्यादा प्रभावित होने वाला कौन सा है आपका वो है इस्प्लीन चलिए अगले क्वेशन की और बढ़ते हैं लोग चलिए वाई तो हमारा अगला क्वेशन है इटाई इटाई रोग किस पदार्थ के विशाक्त के कारण होता है यानि इटाई इटाई रोग किस पदार्थ के प्रदूसर के कारण होता है किस पदार्थ की अधिकता के कारण होता है इटाई इटाई रोग आपके आप्शन है पहला है पारा दूसरा है निकिल तीसरा है कैड्मियम और चौथा है सीसा फिर से सुन लिजे आपके option, question फिर से repeat कर दे रहे हैं इटाई इटाई रोग किस पदार्थ की विशाक्तता के कारण होता है आपके option है पारा, second option है निकिल, third option है कैडमियम और fourth option है सीसा या लेड तो बताइए चलिए भई, सुधीर जी, पारा, अच्छा कामता जी, कैडमियम चलिए भई और लोग कमेंट कीजिए इसे हमने लेकपाल सुपर बैच में जो class ली थी उसमें हमने इसको बताया था जो भी producer से होने वाले important रोग होते हैं उनकी चर्चा हमने की थी और इटाई इटाई रोग एक important है इसके बारे में कई बार पूछा गया है यह आपका UPPCS Mains 2008 का question है इटाई इटाई रोग किस पदार्थ के प्रदूसर्ण के कारण होता है देखे जो भी लेखपाल सुपर बैश में जुड़े हुए हैं वो वीडियो को देखे तो उसका एक proper notes बना ले चलिए इसका सही answer बता दे रहे हम देखे जो इटाई इटाई रोग है इसका जो correct answer है वो है cadmium ठीक है cadmium जब अधिक हो जाता है यानि कि खाने पीने वाली चीज़ों में यानि कि जल की मात्रा में जब cadmium की मात्रा बढ़ जाती है या किसी तरह से वो शरीर में पहुँशने लगता है cadmium इसकी वज़े से इटाई इटाई नामक रोग हो जाता है ये सबी producer से फैलने वाले रोग है clear है बाई चलिए आगे बढ़ते हैं तो आपको बताना है बेहादी आसान question आपके exam में आया हुआ है पुछा गया है कौन सी बीमारी वीसाण से होती है कौन सी बीमारी वीसाण से होती है आपके options है diphtheria पहला option है diphtheria second option है goneria third option है syphilis और fourth option है आपका trachoma फिर से सुन लीजे option कौन सी question सुन लीजे फिर से कौन सी बीमारी वीसाण जनित है viral disease है आपके option है diphtheria goneria syphilis या trachoma चलिए बाई comment किजे आपके option है प्रवे बदी चंद्रभान जी, ट्राकोमा, आउदेश जी, डिप्थीरिया, कनईया जी, ए, ए, डिप्थीरिया, आसीज जी, सिफिलिस, और निटीज जी, डिप्थीरिया, आचल जी, ट्राकोमा, कनईया जी, डिप्थीरिया, चलिए काजल जी डिप्थीरिया चलिए भाई तो इसके बारे में थोड़ी सी चर्चा कर लेते हम लोग इस क्वेशन के बारे में सुधीर जी ट्राकोमा चलिए आपको फिर से रिवाईजन करा दे रहे एक ट्रिक है जिससे हम लोग देखे ये क्वेशन जो है आपका बहुत बार एक्जाम में पूछा गया है जादा तर ऐसे क्वेशन पूछता है कि कौन सी डिजीज वाईरल है या वाईरस से होने वाली है कौन सी बिमारी बैक्टिरिया से होती है कौन सी बिमारी प्रोटो जोवा से और कौन सी बिमारी फंगस से ये क्वेशन बहुत बार पूछे गया है और इसमें होता क्या है बहुत सारा कंट्यूजन होता है कि कौन सी वाईरस से होने वाली बिमारी है कौन सी बैक्टीरिया से होने वाली है इसलिए हमने आपको एक ट्रिक बताई थी उस ट्रिक से देखे जब हिमस जो बिमारिया जैसे अगर पूछ ले एड्स, मीजल्स, खसरा बगर यह जो हिमस बिमारिया हैं तो इनके बारे में हम आसानी से बता सकते हैं लेकिन और जो बिमा क्लास में हमने बताया था दिख रहा है आप सभी को कमेंट करेंगे यह जी आपको सही दिख रहा है जी तु जी स्वागत है आपका यह जी आपको क्लियर दिख रहा है ना और बड़ा लिखें चलिए और बड़ा कर देते हैं बाई जी एस टी अब दिख रहा है आपको अमिच्ची ओके चलिए देखें जी एस टी पंडित का निव टी का है चलिए जिन लोगों ने पढ़ा है वो कमेंट में बताएंगे कि यह किस चीज़ की ट्विक है बताएंगे बाई यह किस चीज़ की है बैक्टीरियल डिजीज़ की बैक्टीरियल डिजीज़ है यह सभी यह जो ट्रिक है यह बैक्टीरियल डिजीज़ की है भाई है न अब देखिए कौन-कौन सी बिमारी है आपकी जो बैक्टीरिया से होती है इसको फिर से देख लीजे एक बार इसी question से related था तो G से हमारा goneria goneria जो अभी आपके question में था option में goneria तो goneria कैसी disease है? bacterial और S से हमारा syphilis syphilis और T से है यहाँ पर typhi typhi ठीक है? और पर से यहाँ पर है plane D से है हमारा diptheria diptheria और यहाँ से त से है जो हमारा तपेदिक तपेदिक को और क्या कहते हैं भाई? हम लोग TB रोग कहते हैं ठीक है? और new से है हमारा new से है pneumonia pneumonia और T से है यहाँ पर titanus titanus और है से है हमारा है जा तो इतनी जो बिमारिया है देखीजे G से goneria S से syphilis T से typhoid और पर से प्लेग है आपका D से diptheria T से तपेदिक new से pneumonia है T से titanus है है से है यह जितनी बिमारिया है यह सभी bacterial diseases है इसके बारे में हम लोगों ने लेखपाल सुपर बैच में detail में पढ़ा हुआ है ट्रिक के साथ साथ सारी बिमारियों के बारे में पढ़ा है लेकिन इस ट्रिक को याद रखेंगे इसको note किये रहिए जिससे जी हाँ तो यह बात clear है आपको तो अब answer कौन सा हो जाएगा भाई viral disease कौन सी होगी यह तीन question तीन option जो थे gonelia, syphilis और diptheria यह तो bacterial हो गई चोथा बचा कौन सा ट्राकोमा तो आपका यह correct option होगा ट्राकोमा और कल पिछले 10 पे किसी ने पूछा भी था कि ट्राकोमा सर ठीक है तो चलिए अगले question की और बढ़ा जाए कमेंट कीजिए आसीज जी सर notes करने देख एक मिनट अच्छा हाँ ठीक है भाई स्क्रीन सॉट ले लीजे इसको देख रहा है आपको स्क्रीन सॉट ले लीजे चलिए भाई ठीक है ओके आगे बढ़ा जाए सुबम जी चलिए अगले question की और बढ़ते हैं हम लोग चलिए हमारा अगला question है blue baby syndrome blue baby syndrome बीमारी की बारे में देखे पिछले टन पर हमने चर्चा की थी कि ये किस प्रदूसक के कारण होता है ये बीमारी लेकिन ये question थोड़ा सा MPPS 2014 में पूछा गया question है इसको थोड़ा सा वो घुमा दिया है जहां उन से सुनियेगा question पूछ रहा है रक्त में निम्न की अधिक्ता से blue baby syndrome नामक बिमारी होती है तो इस question में थोड़ा सा बदलाव है पूछ रहा है कि रक्त में किस चीज की अधिक्ता हो जाती है जिसके कारण blue baby syndrome हो जाता है clear equation blue रक्त में किस की अधिक्ता से blue baby syndrome हो जाता है आपके option है पहला है iron दूसरा है lead या सीसा तीसरा है mythemoglobin और चौथा है nitrate फिर से question repeat कर दे रहे है रक्त में निम्न की अधिक्ता से blue baby syndrome नामक बिमारी होती है iron second option है lead third option है mythemoglobin और fourth option है nitrate चलिए आपके answer आने लगे सुभम जी nitrate चंद्रबान जी nitrate आचल जी डी अनी nitrate जीतू जी lead आसीस मिसरा जी nitrate सुधीर जी mythemoglobin क्रिया जी nitrate और देश जी mythemoglobin काजल जी option 4 यानी nitrate पंकर जी nitrate पुजा जी nitrate चली बाई देखे कल जो पिछले टन पे जो हमने बात की थी अमिद जी nitrate देखे बिल्कुल सही आप लोग जो कह रहे हैं वो ठीक है और इसलिए हमने हिंट दिया था कि इस situation में थोड़ा सा बदलाव है देखे जो nitrate होता है इसकी प्रदूसक यह प्रदूसक है या ऐसे कहें यह जब हमारे सेरी में जाने लगता है जब ज़्यादा मात्रा में तब यह blue baby syndrome हो जाता है लेकिन कह रहा है blue baby syndrome में blood में क्या मिल जाता है इस question में यही change है फिर से आप comment करेंगे कि देखे यह जो nitrate है यह आपका correct answer नहीं है यह nitrate तब हो ता आपका correct answer जब पूचता blue baby syndrome किस विशाक्तता के कारण होता है या किस प्रदूसक की अधिगता के कारण होता है यह आपका correct option होता nitrate लेकिन यहाँ पर पूचा है कि blood में किस की अधिगता के कारण blue baby syndrome देखें, Blue Baby Syndrome में होता क्या है? Blood या सुरी, तोचा जो है, वो नीली दिखाई देने लगती है और तोचा नीली तब दिखाई देती है, जब oxygen की कमी पड़ती है हमारे सरीर में oxygen की supply नहीं हो पाती और oxygen की supply को रोकने वाला है हमारा methemoglobin methemoglobin, तो होता क्या है? नायटरेट जब अधिक हो जाता है, विसाक पदार सहर में ज़्यादा आने लगता है तो blood में methemoglobin बनने लगता है क्या बनने लगता है भाई? methemoglobin, जिसकी वजह से oxygen की कमी पूरी नहीं हो पाती oxygen की कमी हो जाती हमारे सरीर में जिसकी वज़े से सरीर नीला दिखाई देने लगता है नीला पढ़ने लगता है इसलिए इसे blue baby syndrome करें तो आपका correct answer बिल्कुल क्रिया जी आसीज जी, मितमोगलोबिन होगा इसका correct answer सबी को clear है, इसको note कर लीजेगा कि blood में मितमोगलोबिन बनने लगता है और अगर कभी ऐसा question पूछे कि किस पदार्थ की विसाक्तता के कारण होता है तो नाइट्रेट, बिल्कुल clear है सबको अगले question की और बढ़ा जाए चली भाई चली अगला question है आपके सामने oncogene oncogene किस से संबन्धित है oncogene इस तरह से oncogene लिखा रहे है oncogene किस से संबन्धित है oncogene किस से संबन्धित है कौन से बिमारी से तो ये आपके option है तपेदिक से यानि TB दूसरा पीलिया थर्ड option है करक्रोग और फोर्थ option है आंत्र ज्वर फिर से सुन लिजे oncogene किस से संबन्धित है तपेदिक से, पीलिया से या करक्रोग से या आंत्र रोग से, आंत्र ज्वर से चलिए आपके कमेंट आने लगे सुदीर जी cancer, सुबम जी cancer, आसीज जी cancer, क्रिया जी cancer आसान question है भाई हाँ करक्रोग बिल्कुल सुदीर जी अमिर्जी cancer बिल्कुल आपका जो correct answer है वो है करक्रोग या cancer बिल्कुल सही, सुबम जी करक्रोग चंद्रबान जी cancer, बिल्कुल एकदम सही जो आंको जीन होता है ये क्या होता है करक्रोग या cancer से संबंदित होता है इसमें क्या होता है जो वाइरस होता है cancer जो होता है ये लगातार कोशिका है क्या होते on control division होने लगता है जिसकी वज़य से कुछ का है बहुत तेजी से बनने लगती है बढ़ने लगती है और इसकी वज़य से कहयं सा रोग हो जाता है on control division हो जाता है ठीक है अगले question क्यों बड़ते हैं भाई हमारा आगला क्वेशन है निम्ण में से कौन आनवनसिक रोग नहीं है निम्ण में से कौन आनवनसिक रोग नहीं है आपके आप्शन है फर्ष्ट आप्शन है डाउन सिंड्रोम सेकेंड आप्शन है हीमोफीलिया थर्ड आप्शन है बाउल सिंड्रोम और फोर्थ आप्शन है दात्र कोसी का अरक्तता यानि इसको कहें सीकल से लेनिमिया फिर से सुन लिजे कौन सा आनवनसिक रोग नहीं है डाउन सिंड्रोम हीमोफीलिया बाउल सिंड्रोम या सीकल सेल एनिमिया चली भाई कमेंट कीजिए आनवनसिक रोगों के बारे में हम लोगों ने चर्चा की थी सुद्रीर जी सीकल से लेनिमिया क्रिया जी सर आप्शन रिपीट देखे आप्शन फिर से सुन लिजे आपके आप्शन है फ़र्ष्ट आप्शन है डाउन सिंड्रोम सेकेंड आप्शन है आपका हीमोफिलिया थर्ड आप्शन है बाउल सिंड्रोम बाउल और फोर्थ आप्शन है सीकल सेल एनिमिया क्रिया जी काजल जी आप्शन फोर यानि सीकल सेल एनिमिया अँदेश जी एनिमिया यानि सीकल सेल एनिमिया आसीज जी, ए यानि डाउन सिंड्रूम चंद्रभान जी हीमोफीलिया, चलिए ठीक है भाई चलिए भाई देखते हैं हम लोग, इसके आगे देखते हैं थोड़ा सा हम आनवनसिक रोगों के बारे में लेकपाल सुपर पैच में हमने आनवनसिक रोगों के बारे में आपसे डिटेल में चर्चा की थी, ठीक है, तो आनवनसिक रोग हमने बताया था, आनवनसिक रोग दो क्वेश कर देते आपको थोड़ा सबता देते हैं सुर इसको प्रोगों के अगर हम लोग बात करें तो आनुवन्जिक रोग है जो एक फिड़ी से हुआये निफ्ट कर लीजियर हिमोफिल यही है जिसके बारे में लोगे पिछले किज में पूशा था क्विशं की रायंब एनी होता है देरीस जमता है जिसकी विजब से प्लड़ क्लाट लेट में होता है यहां या फेमस बिमारी दूसरा है आप का वानांधता वानांधता या कलर ब्लाइडनेस इस रोग में क्या होता है कि व्यक्ति को लालव हरे रंग में अंकर नहीं पता चल पाता है पंकच जी 3 आप्सन 3 यानी बाउल सिंड्रोम एंड रामानंद जी ओ अच्छे सिर चलिए बाई चलिए भाई देख लिजिए फिलिया वानांधता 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 कलर ब्लेंडेस इसमें क्या होता है लालव हरे रंग में विबेध नहीं कर पाते हैं थर्ड है आपका, सीकल सेल एनीमिया, सीकल सेल एनीमिया जो है, ये भी एक आनुवनसिक बिमारी है, इसमें क्या होता है, कि जो ब्लड में जो ब्लड में जो ब्लड में होती है, वो हसियाकार हो जाती है, और ये पीड़ी दर पीड़ी जाता है बाई, तो सीकल सेल एनीमिया, स अब देखें तो इस तरह से ये हैं हमारे team famous अब जितने भी syndrome है अगर हम लोग कहें syndrome तो syndrome में भी हमने चर्चा की थी syndrome कई प्रकार के syndrome होते हैं जैसे आपका down syndrome है down syndrome पटाऊ शिंड्रोम सिंड्रोम, Turner syndrome और आपका एक और है बहुत ही famous क्लाइने फिल्टर सिंड्रोम, क्लाइने फिल्टर सिंड्रोम, तो ये चार प्रकार के फिमस सिंड्रोम है, अब देखें जो बाउल सिंड्रोम है, वो यहाँ पर नहीं है, ठीक है, तो इस तरह से इस क्वेसिन तर जो करेक्ट आंसर होगा, वो आपका बाउल सिंड्रोम हो जा जाता है प्लस एक एक्ष्ट्रा है ना एक एक्ष्ट्रा हो जाता है पटाव में में प्ड़ियоп अब सली हैं 놀уск त्यूर sem जबुदी में एक जब कर दो हमारोज वusta इस है का को इसपर मलनी होगत थ्लीक नगी right लोसों आ जाता है यानि कि इसमें हो जाता है x x y इस तरह से हो जाता है तो ये बात हमें लग रहा है आपको clear हो गई होगी जितने आनवन सिक बिमारियां है clear है भाई पूजा जी बाउल सिंड्रोम बिल्कुल इस question का correct answer जो होगा वो होगा बाउल सिंड्रोम प्रसान जी नमस्ते नमस्कार आईए स्वागत है आपका अगले क्वेशन क्यों बढ़ते हैं अगला क्वेशन है मारा कौन सी बीमारी सबसे कम संक्रामक है यानि सबसे कम कम्यूनिकेबल है एक व्यक्ति संक्रामक रोगों के बारे में आप लोगों ने पढ़ा है लेकपाल सुपर भैच में अमने इसकी चर्चा की थी जो बिमारी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में ट्रांसफर हो जाती है आसानी से उससे संक्रामक रोग कहते हैं तो पूछ रहा है कौन से बिमारी सबसे कम संक्रामक है आप के आपसन है अपसन है मम्स मम्स, पहला आप्षन है मम्स, सेकंड आप्षन है कालरा, थर्ड आप्षन है तपेदिक और फोर्थ आप्षन है पीलिया फिर से आप्षन सुन लीजे कहरा कौन से बिमारी संक्रामक नहीं है या सबसे कम संक्रामक है तो इसमें आप्शन है मम्स, कालरा, तपेदिक यानि टीबी और चोथा आप्शन है पीलिया चलिए बाई आसिज जी जी क्लियर है चलिए अगली क्वेशन का आंसर दीजिए सभी लोग कौन सी विमारी सबसे कम संक्रामक है चलिए अभिजी पीलिया क्रिया जी जॉइंडिस कनहिया जी डी यानि जॉइंडिस पीलिया और देश जी सर कुरोना सबसे जा कामता जी पीलिया शेंद्रबान जी पीलिया देखिए संजय जी स्वागत है आपका चलिए देखे ये जो बिमारी है स्केरा सबसे कम संक्रामक है बिल्कुल आचल जी पीलिया इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा पीलिया पीलिया जॉइंडिस ऐसी बिमारी है जो दूसित जल या बोजन की वज़े से होता है ये संक्रामक बिमारी नहीं है बाकी कालरा और मम्स और आपका टीवी ये तीनों ही संक्रामक डिजीजेज हैं कम्यूनिकेबल डिजीजेज हैं ठीक है चलिए अगले क्वेशन की वर बढ़ते हैं लोग आपका अगला क्वेशन है PCS प्री 2015 का कह रहा है टाइफाइड तथा कालरा टाइफाइड तथा कालरा विशिष्ट उदाहरण है यानि किसके विशिष्ट उदाहरण है टाइफाइड तथा कालरा किसके विशिष्ट उदाहरण है आपका अप्शन है पहला है संक्रामक रोगों के दूसरा है वायू जन्य रोगों के यानि वायू से होने वाले रोग थर्डा अप्शन है जल जन्य रोगों के या इन में से कोई नहीं फिर से सुन लीजे question, टाइफायर तथा कालरा, विसिष्ट उदारण है आपके option है, संक्रामक रोगों के, सेकंड option है वायू, जन्य रोगों के और थर्ड option है, जल जन्य रोगों से, और फूर्थ option है इनमें से कोई नहीं कनया गुप्ता जी सी यानी जल जन्य जल से होने वाले और देज जी थर्ड आप्चन अमिद जी जल जन्य आचल जी सी यानी जल से होने वाली पंकज जी जल बिल्कुल बहुत खुब आप सभी के जवाब एकदम करेक्ट हैं सुधीर जी जल जन्य रोगों से बिल्कुल जो टाइफाइड और कालरा हैं ये दोनों जल जन्य रोग हैं यानी जल के में सुधियों के कारण काजल जी आप्चन थ्री बिल्कुल एकदम सही है आसीज जी जल जन्य तो ये कालरा और टाइपाइड ये जल के प्रदूसर के कारण होता है कामता जी 3 जल जनने रोगों के हाँ बिल्कुल बहुत खुब चलिए अगला क्वेशन है मारा अगले क्वेशन क्यों बढ़ते हैं क्रिया जी वाटर बॉर्ण बिल्कुल जल प्रदूसर जल की वज़े से ये टाइपाइड और कालरा बिमारी होती है जल जनने रोग है चलिए आपका जो अगला क्वेशन है वो है बी सी जी का टी का निम्न में से किसमें लगाया जाता है बी सी जी का टी का निम्न में से किसमें लगाया जाता है आपके आप्षन है निमोनिया सेकेंड आप्षन है काली खासी थर्ड आप्षन है टिटनेस और फोर्थ आप्षन है यच्छमा या टीवी टीवी भी ब्रैकेट में दिया हुआ है आपके क्वेशन में ये पीसेश प्री 2000 का क्वेशन है हलाकि ये असान क्वेशन है चलिए भाई बताईए BCG का T का किस रोग में लगाया जाता है आपके आप्षन है निमोनिया सेकेंड आप्षन है काली खासी थर्ड आप्षन है टिटनेस और फोर्थ आप्षन है टीवी सुधीर जी टूबर कुलोसिस यानि टीवी यच्छ मारो चंद्रबान जी टीवी आसीस मिसरा जी टीवी और देश जी टिटनेस कविता जी टीवी कनईय जी टूबर कुलोसिस संजय जी टीवी काजल जी आप्षन फोर आप्षन पोर यानि टीवी कामताजी त्री आप्षन फ्री यानि टिटनेस चली भाई देखिए जो इसका करेक्ट आंसर होगा वो होगा टीवी और इसे हमने पढ़ाते से में बताया था कि जो बी सी जी का टीका होता है वो तपेदिक रोक के लिए लगाया जाता है ठीक है भाई तपेदिक रोक में बी सी जी का टीका लगाया जाता है चलिए हम अपने अगले क्वेस्टन क्योवर बढ़ते हैं क्रिया जी ट्यूबर क्लोसिस पंकर जी टीबी ये फिर से हो गया क्या भाई चलिए आँ सही बिल्कुल सही आप सभी के जवाब सही हैं एकदम सही टीबी के लिए ट्यूबर क्लोसिस के लिए यच्मा तपेदिक इस बिमारी में बी सी जी का टीका लगाया जाता है चलिए हमारा अगला क्यूशन है कुष्ट रोग उत्पन किया जाता है या कुष्ट रोग उत्पन होता है ये यूपी पीसेस दो जार दस का क्यूशन है कुष्ट रोग उत्पन होता है आपके आप्सन है जीवाण दोरा विसाण दोरा कवक दोरा या फिर प्रोटो जुवा दोरा चलिए भाई आंसर दीजे कुष्ट रोग किसके द्वारा उत्पन होता है जिवान द्वारा या विसान द्वारा या कवक द्वारा या प्रुटो जुआ द्वारा सुधीर जी बैक्टीरिया कविता जी जीवान काजल जी बैक्टीरिया क्रिया जी बैक्टीरियल डिजीज क्रिया जी बैक्टीरियल डिजीज लेप्रोसी बिल्कुल पंकजी जीवान पुजा जी पीलिया कामता जी बैक्टीरिया चंद्रभान जी प्रोटो जोवा आसीज जी बैक्टीरिया संजय जी विसाण देखे जो ये लेप्रोसी है कुष्ट रोग है ये जीवाण द्वारा फ्यालता है यानि बैक्टीरिया इसका करेक्ट आंसर होगा बैक्टीरिया बहुत सही आप लोगों ने सही जवाब दिये हैं ज्यादा तर जवाब आपके बैक्टीरिया वाले आये हैं बाकी लोग क्लियर कर लें जो लेप्रोसी है कुछ रोग है ये ये बैक्टीरिया या जीवाण द्वारा होने वाला रोग है ठीक है अच्छा वहाँ पर एक चीज छूट गया था देखे जो आपका क्वेशन वो ट्रिक था जी अश्टी पंडित का न्यू टी का है तो टिटनेस के बाद का में वहाँ पर कुष्ठ रोग लिख लीजेगा आप सभी लोग जो आप लोगों ने ट्रिक लिखी है जी अश्टी पंडित का न्यू टी का है तो टी के बाद टिटनेस के बाद का से कुष्ठ रोग लिख लीजेगा संज़जी अच्छा गोपाल स्वागत है गोपाल जी सुधीर जी माइको बैक्टीरियम लेप्रे बिलकुल इसी जीवाण द्वारा लेप्रोसी रोग होता है इसे हमने लेप्पाल सुपर बैच में डिटेल में चर्चा की थी इसके बारे में चीक है चलिए आप लोग ट्रिक उसको वीडियो को जब देखिएगा फिर से तो उसमें ट्रिक में जो कासे लिख लिजएगा कुछ रोग चलिए यहीं पर हम आपको थोड़ा सा वायरल बीजीजेश के बारे में एक ट्रिक बता देते हैं जिससे यह हम लोग यहाँ पर खाली हो जाए है ना तो जो लोग लेकपाल सुपर बैच में नहीं जुड़े हुए हैं उनको भी यह ट्रिक क्लियर हो जाए हुआ है कि देखिए बारी जो हमारी ट्रिक है कौन सी है वारल डीजीज वाली वारल डीजीज के बारे में बात हमने की थी उसमें एक ट्रिक थी आपकी ए चाचा जब कोई बच्चे सरदानी करते हैं क्या करते हैं ए चाचा इन्हें डाटो मद्थ खरेगाल पर चापो खरेगाल पर चापो आजकल के परेंट्स तरह नहीं करते हैं लेकिन पहले क्या करते थे समझाओ कोई डाटो और समझाओं जाओ नहीं लगा दो बजा दो रहा ना खरेगाल पे छापो तो यह ट्रिक जो है हमारी यह वायरल डिजीजेज है वायरल डिजीजेज जो वायरस से होने वाली डिजीजेज है इन सभी के बारे में यह ट्रिक है ये चाचा इन्हें डाटों मत खरेगाल पे चापो ये सब को दिख रहा है बाई, क्लियर है पूजा जी ऑप्सन सी ऑप्सन सी नहीं कवक द्वारा नहीं बाई ये जो लेप्रोसी था वो आपका कुश्ट रोग जो है बैक्टिरिया से होता है चली वारल डिजीजेस के बारे में देख लेते हैं हम लोग ए से है हमारा एड्स पटाफट देख लेते हैं एड्स चास है हमारा यहाँ पर छेचक और एड्स चास है ओवर चिकन गुनिया पटाफट देख लेते हैं हम लोग चिकन गुनिया का है यहां पर इंफ्लुएंजार इन्फ्लुएंक्या श्रुवाली विमारी है कि वह हुआ सब यहां पर होती है अधिकैंट्स देंग है श्रीम में और टास हैं च्राइक However यहन देखें यह उतित डराकॉमு मेनिंजाइटिस, देखरा है मेनिंजाइटिस, खस है यहाँ पर खसरा, खस है हमारा खसरा, और रेस है हमारा यहाँ पर रेबीज, या हाइड्रोपोपिया जिसको कहते हैं, गास है गल्सुवार या मम्स, मम्स है, और पेस है, यहाँ पर हम कह सकते हैं, पीलिया, छस है हमारा छोटी माता, और ओस है हमारा ओलियू, तो यह जितनी बीमारिया है, यह बाइरल डिजिजिजिज हैं, एड्स, चेट्चक, चिकनगुनिया, इंफ्लेंजा, डेंगू, ट्राकोमा, मेनिंजाइटिस, खसरा, रेबीज, गल्सुवार, पीलिया, छोटी माता और ओलियू, तो यह चाचा इन्हें डाट्चों मत, खरे गाल पे छापो, यह ट्रिक है हमारी बाइरल डिजिजिजिज बहुत ही आसान, मज़ेदार ट्रिक है, इससे आपके क्वेशन में बहुत बार ऐसे क्वेशन पूछे जाते हैं, कौन सी वारल डिजिजिज है और कौन सी बैक्टिरियल डिजिजिजिज, जिसमें आप सही कर सकते हैं अगले क्वेशन के और बढ़ते हैं अगला क्वेशन है हमारा, विस्व मारी, यानि महा मारी के बारे में कह रहा है, विस्व मारी, एच फाइब, एच फाइब, एनवन एच फाइब, एनवन, इन्फ्लुएंज़ा को कहते हैं एच फाइब, एनवन, इन्फ्लुएंज़ा को कहते हैं आसीज जी, जबर्जा स्ट्रिक, चलिए, बहुत अच्छा चलिए अगला क्यूशन है हमारा H5N1 Influenza को कहते है स्वागत है आसिज जी चलिए H5N1 Influenza को कहते है आपके option है बकरी फ्लू second option है बर्ड फ्लू third option है स्वाइन फ्लू और fourth option है गाय फ्लू देखें ये आपके RTS pre 2010 में पुछा गया question है H5N1 ये है बीमारी इससे होने वाली बीमारी को क्या कहते है बकरी फ्लू, बर्ड फ्लू, स्वाइन फ्लू या गाय फ्लू या काव फ्लू देखें इन्फ्लूएंजा का यहां से तापपर है जितनी भी फ्लू वाली बीमारी है इसके बारे में हमने चर्चा की थी इसके बारे में भी H5N1 और एक है H1N1 इन दोनों के बारे में हम लोगों ने चर्चा की थी सुदीर जी स्वाइन फ्लू क्रिया जी बड फ्लू चंद्रभान जी स्वाइन फ्लू अधेज जी स्वाइन फ्लू चली भाई सुदीर जी बड फ्लू आपका आपसन बदल गया चलिए ठीक है तो चलिए देख लीजिए यहाँ पर इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा बर्ड फ्लू तो यहाँ पर हमने क्लास में चर्चा भी थी थी जो H1N1 है आसीस जी बर्ड फ्लू हाँ बिलकुल H1N1 जो है यह आपका स्वाइन फ्लू है यह आपका क्या है स्वाइन फ्लू और जो H5N1 है H5N1 है यह हमारा है बर्ड फ्लू तो हमारा जो यह question है H5N1 यह इसका करेक्ट अंसर क्या होगा बर्ड फ्लू पूजा जी सर कमेंट लेट जा रहा है सो ठीक है कोई बात नहीं पूजा जी ठीक है आप अपनी तरफ से बेज़ते रही है कमेंट करते रही है आपको तो तसल्ली रहेगी कि हाँ हमने करेक्ट आंसर दिया है अस इस इंटरनेट प्रावलम बिल्कुल ये देखे भाई हो सकता है नेटवर्क की प्रावलम तो हो ही जाती है बीच बीच में लेकिन आपको जब भी आपका वीडियो प्ले हो आप अपने कमेंट में अपने से आंसर दे दिजे हम बाद में वो समझ जाते हैं कि हमें करेक्ट जवाब दिया था आपने कोसिस की चलिए लगे रहें ये इसी तरह तो आपके ये दोनों question clear हो गए चलिए बाई अगले question क्यों बढ़ते हैं हम लोग अगला question है हमारा एक important question है बाई UPPCS means 2014 का question है आपका Ebola virus Ebola दिख रहा है इबोला क्या बोला बाई Ebola इबोला वायरस इबोला है एक अच्छा इसका तो आंसर ही हमने बता दिया Ebola है ऐसे लिखा हुआ है Ebola है एक आतंकवादी संगठन second option है प्राणगा तक वीशाण third है AIDS परिच्छन या इनमें से कोई नहीं आप पर भी इंटरनेट प्राब्लम हो गई आसी जी चलिए देखते हैं तो सुन पा रहे हैं आप सभी लोग सुदेर जी वायरस हाँ यह बोला अभी अब ने बोली भी दिया था कि जो यह यह बोला है एक वायरस है चलिए इस वायरस बारे में हम बता देते हैं यह वायरस 2014 में बहुत तेज अफ्रीकी देशों में फैला था जिसमें क्या होता है कि चंद्रभान जी वायरस आसी जी रीवर हाँ देखे वाई इबोला यहां पर अच्छा यह हम बताना चाहा रहे हैं आपको इबोला एक तरह से वायरस है लेकिन इसका नाम इबोला क्यों रखा गया क्योंकि अफ्रीका में कांगो के पास एक कांगो नदी है कांगो रीवर है उसको इबोला रीवर भी कहते हैं तो यहाँ पर जैसे आपके आप्शन में रीवर नहीं था आसी जी अच्छी बात बताई आपने तो वहां पर जो इबोला रीवर है उसी के तट पर ये बिमारी फैले हुई थी इसलिए इसका नाम भी इबोला वायरस रख दिया गया ठीक है इस वायरस में क्या होता है मरीज के पसीने मरीज के खून और मतलब की एक तरह से कहा है बुखार जैसी बुखार होने लगता है बाल जढ़ने लगते हैं ठीक है और एक खतरनाग बिमारी थी मामारी के रूप में एक बार फैली हुई थी ये दोजार चोदा में डबलुए चुन नहीं से मामारी के रूप में घोसित किया था चले बाई अगले क्वेशन क्यों बढ़ते हैं हम लोग तो हमारा अगला क्वेशन है छिचले हैंड पंप से बाउ थी तार की क्वेशन है ये आसान सा क्वेशन है छिचले हैंड पंप से पीने वाले पानी पीने वाले छिचले हैंड पंप से पानी पीने वाले लोगों को निम्न में से कौन सी बिमारी हो सकती है यानि आप जानते है जो छिछला हैंड पंप होता है जिसका मुखड़ा मुझ होता है का पी चोड़ा होता है तो वहां से पानी पीने वाले लोगों को कौन सी बिमारी हो सकती है और अच्छा ये क्वेशन है आपका थोड़ा सा चेंज है इसमें छिछले हैंड हैंड पंप से पानी पीने वाले लोगों को कौन सी बिमारी नहीं हो सकती ठीक है तो आप समझ लीजिएगा आपका आप्शन है पहला है है जा कि दूसरा टाइफाइड तीसरा पी लिया और चौथा है फ्लोरोसिस कि दूसरा फिरसे सुनलीज्ये छिछले हैंड पंप से पानी पीने वालों को निमन में से कौन welcoming नहीं हो सकती जा इन में बिमारी होने की संभावना कम है तो आपके आप्टे हैजा सेकंड आप्टे है काल रा तर्ड आप्टे है पीलिया और हुर्थ है फ्लोरोसिस चलिए भाई कमेंट कीजिए तो इन चारों में से सैफ जी स्वागत है सुदीर जी फ्लोरोसिस और देश जी फ्लोरोसिस, सासीज जी फ्लोरोसिस पंकत जी एक बार फिर से क्लियर करिये सर क्योशन के बारे में कह रहे हैं, क्योशन है आपका छिछले हैंड़ पंप से जो लोग पानी पीते हैं उनको कौन सी बिमारी इन चार आप्चन में से कौन सी बिमारी नहीं हो सकती आप्चन है हैजा या कालरा सेकेंड आप्चन है आपका टाइफाइड थर्ड आप्चन है पीलिया या जॉइंडिस और फोर्थ आप्चन है फ्लोरोसिस चंद्रबान जी फ्लोरोसिस, दीपक जी हैजा गोपाल जी फ्लोरोसिस गोलू भाई जी फ्लोरोसिस चलिए भाई देखे बिल्कुल इपक जी पीलिया तो ये क्या है शिचले हैंड पंप में क्या होता है शिचले हैंड पंप में प्रदूसर्ण आसानी से फैल सकता है या कहें गंदगी आसानी से जा सकती है और जल की गंदगी से होने वाली ये तीनों बीमारिया हैं कौन-कौन सी हैजा, टाइफाइड और पीलिया ये तीनों प्रदूसित जल की वज़े से होता है जब कि फ्लोरोसिस जो है वो जल में फ्लोरीन की मात्रा अधिक होने के कारण होती है तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा फ्लोरोसिस इसको समझ लीजिए क्या है कि जब जल में फ्लोरीन की मात्रा होगी तभी ये रोग होता है फ्लोरोसिस इसके छिछले हैंड पंप या पतले हैंड पंप से कोई लेना देना इसका नहीं है चिछले hand pump में क्या होता है देखे पिछले जमाने में या कई साल पहले चिछले hand pump बहुत धेर सारे देखने को मिलते थे और इसकी वज़े से उसमें बहुत सारी असुदियां या गंदगी फैल सकती थी जिसकी वज़े से बीमारियां हो सकती है कौन-कौन सी ये हैजा, पीलिया और टाइफाइड ये तीनों प्रदूसर के कारण या प्रदूसर जल के कारण होती है इसलिए ये तीनों आप्षन तीनों बीमारियां हो सकती है चिछले hand pump के वज़े से फ्लोरसिस नहीं ठीक है चले भाई तो अगले क्वेशन क्यों बढ़ते हैं भाई, एक क्वेशन है आपका, इंपर्टन क्वेशन है, सुन लिजे इसको इस्त्रियों की तुलना में पुरुस वाणांदता से अधिक पीडित हो सकते हैं, इसके आप्षन है, जैके एक क्वेशन ये है, कह रहा है कि इस्त्रियों की तुलना में अधिक पुरुस वाणांदता से पीडित हो सकते हैं, क्योंकि आपक्य आप्चन है वे मानसिक तनाव से गुजड़ते हैं सेकेंड आप्चन है वे अधिक देर घर से बाहर रहते हैं थर्ड आप्चन है उनमें किवल एक एक क्रोमोसूम होता है और फूर्थ आप्चन है उनमें साधारन तह कम चरबी होती है अभी देखे वढ़ननता के बारे में हमने चलिए कमेंट कीजे वढ़ननता के बारे में हमने बात की थी और हमने बताया था यह एक अनबन्सिक भीमारी होती है तो इसमें कह रहा है कि इस्त्रियों में इस्त्रियों की तुलना में पुरुस ज़्यादा वर्णानत होते हैं यानि कि लाल और हरे रंग में अंतर करने वाली बीमारी जो होती है वो पुरुसों में ज़्यादा होती है क्यों? क्योंकि वे अधिक मानसिक तनाव से गुजरते हैं, सेकंड आप चने अधिक देर घर से बाहर रहते हैं, थर्ड आप चने उनमें किवल एक X क्रोमोसोम होता है, और पोर्थ आप चने उनमें साधारता पुरसों में कम चरबी होती है, चलिए तो आपके आंसर आने लग जी स्वागत है रितेश जी, असीज जी, सी, सैब जी सी, काजल जी सी, और देश जी थर्ड आप्चन याने आप सभी के आंसर एकदम करेक्ट हैं, इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो क्या है कि पुरसों में केवल एक X क्रोमोसोम होता है, जिसकी वज़ह से गोलु भाई जी जी सी, बिल्कुल सही, एकदम करेक्ट आंसर है, उनमें केवल एक X क्रोमोसोम होता है, जिसकी वज़ह से पुरुस अधिक वणांद होते हैं, चली भाई इसको थोड़ा सा हम बता देते हैं, इसको देख लिजे थोड़ा सा, क्या है, जो पुरुस में वणांदता या हीमोफिलिया, यह दोनों रोगों का जो प्रसार होता है, वो सेम, यानि कि जो कर्डिशन है, जो चलती है, पीड़ी दर पीड़ी, वो हीमोफिलियार वणाता था कि एक जैस चलती है, तो होता क्या है, जो एक सेक्स होता है, यह फीमेल सेक्स क्रोमोसोम है, और आपका एक्स तो रिस्यसिव होने के कारण रिस्यसिव, यह दोनों बीमारिया कैसी है, रिस्यसिव होने करण यह एक्स इसको सप्रेश कर देता है, जिसकी वज़ासे यह रोग इसमें आसानी से दिखाई नहीं देता, यानि कि अगर इस तुरियों में एक एक्स क्या है हो गया है आपका इस रोग से ग्रस्त हो गया तब भी वो जल्दी बीमार नहीं होगी कब तक जब तक दोनों पर दोनों एक्स क्रोमोसम पर क्या होगा ये रोग नहीं दिखेगा जबकि मेर में क्या होता है अगर एक एक्स पर भी इस रोग का कोई कारक आ गया इस रोग का पैक्टर आ गया तो ये तुरंत इन बीमारी ये वाई क्या है इसको सप्रेस नहीं कर पाता जिसकी वजह से ये बीमारी एक-उस होने के कारण आपसानी से दिखने लगती है ठीक है और इसलिए पुरुस, पुरुसों में हीमोखिलिया या वर्णासिता रोग आसानी से प्रकट होने लगता है, तो इसलिए बात एक उत्तरा से समझ लिजिए, इसको ये बात क्लियर है आप सभी को, ठीक है, तो आज का लाइव सेशन यहीं पर समाप्त होता है, और हमने जो डिजीजेज वाले रोगों के जो क्वेस्टन है, वो लगबग लगबग सही कर लिया है, सब कुछ, सहब जी, धनिवाद, सुदीर जी, हाँ, वली सिंगल एक्स क्रोमोसूम, आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है, दिपक जी, अच्छा, पुर्सों में चेर्बी कम होती है, चलिए ठीक है भाई, यहां चेर्बी तो कम होती है, बिल्कुल, क्योंकि पुर्सों, इस्प्रियों में फैट का डिपोजीशन जादा होता, लेकिन यहाँ पर वो करेक्ट आंसर नहीं है, इसलिए वो वाणांधता या हिमोफिलिया से ग्रसित नहीं हो जाएगा, ठीक है भाई, चलिए सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, सुभम तिवारी जी, चलिए स्वागत है, चलिए फिर मिलेंगे अगले सेशन में, चलिए भाई, थैंक यू, थैंक यू सर, आप सभी का धन्यवाद, क्रिया जी, धन्यवाद आपका भी, गुड़नाइट टो आल आफ यू,